Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज हम बनाएँगे, ना तलेंगे ना भुनेंगे और इंस्टेंट बन के तैयार होगी बैंगन भरवा beigan masala. और वो भी प्रेशर कुकर में इतना टेस्टी और यम्मी बन के और वो भी पंद्रह मिनट में बन के तैयार होगी बैंगन की भरवा मसाला रेसिपी। मेरे रेसिपी अगर अच्छी लगती होगी तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करना और मेरे चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और वीडियो को पूरा ये वॉच करना, तभी पता चलेगा भरवा बैंगन कितना इजी तरीके से बनके तैयार हुआ है। और मैंने ले ली हूँ 500 ग्राम ऐसे छोटे छोटे बैंगन और थोड़ी सी डंडी रख के उसको चार भाग में बीच में से रख के थोड़े थोड़े से कट कर दी हूँ। और इसे मसाला भरेंगे और इसे मसाला भरने के लिए हम मसाला तैयार करेंगे। तो मैंने जीरा को एक चम्मच लेके थोड़ी सी उसको हल्का भून ली हूँ और इसे हम एक मिक्सी जार में डाल देंगे। फिर धनिया भी एक चम्मच अच्छी तरह से दो मिनट तक उसको भी लो टू मीडियम फ्लेम में रख के उसको भी भून ली हूँ और इसी धनिया को भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। और दो सूखी मिर्ची उसको भी थोड़े से उलट पुलट करके गरम कर लेना है और इसको भी उसके अंदर ऐड कर देना है। तो उसी मिक्सी जार में अभी मैंने ऐड कर दी हूँ। तो और थोड़ी सी मूंगफली भी भून के मैं रखी हूँ अलग सी और थोड़ी सी चाट नमक या काला नमक ऐड कर दी हूँ और उसको अभी मिक्स कर दिया हूँ। और इसी पाउडर को एक प्लेट में निकाल दिए हैं और भुने हुए चने मसाले भी उसके ऐड कर दिए हैं। और टेस्टी आने के लिए मैंने थोड़ी सी पकौड़ी तल के रखी थी, इसको भी मिक्स करके डाल दूँगी। आपके पास नमकीन में सेव हो या खाली नमकीन हो, वो भी इसके अंदर डाल के मिक्स कर सकते हो। मेरे पास पकौड़ी थी तो उसको मैंने भजिया पकौड़ी उसको ग्राइंड कर दिया। नहीं तो आपके पास वही सेव वाला नमकीन होता है तो उसको भी मिक्स में मिक्स करके इसके अंदर ऐड कर सकते हो। तो अभी सारे मसाले मिक्स कर दिए हो और इसके अंदर स्वाद अनुसार मिर्ची पाउडर, गरम मसाला पाउडर और नमक ऐड कर देना है और हल्दी पाउडर और इसको अच्छी तरह से सबको मिक्स कर देना है। और आपके पास आमचूर पाउडर हो तो भी एक चम्मच ऐड कर देना, नहीं तो नींबू हो तो आधी चम्मच निचोड़ लेना। मेरे पास आमचूर पाउडर नहीं थी तो इसके लिए मैंने ऐड नहीं की हूँ। तो इसके अंदर अभी एक एक रिंगन के बीच में से थोड़े थोड़े पाउडर लेके मसाले पाउडर इसके अंदर हम भरेंगे। भर के सारे में इसे ही भर लेंगे और भर के रख लेंगे। और ये बहुत ही जल्दी बन जाएगी, मसाला तैयार होगी फटाफट और इसके अंदर हम भर लेंगे। ना उसको तेल में फ्राई करेंगे ना भुनेंगे और वो भी कुकर में बना के तैयार करेंगे। अभी सारे भर के रख दिए हैं, गैस में कुकर चढ़ा लिए हैं।
और कुकर जैसे ही गर्म हो जाएगी तो उसके अंदर मैंने बड़े चम्मच सरसों के तेल दो चम्मच ऐड कर दी हूँ और इसके अंदर आधी चम्मच जीरा ऐड कर दी हूँ और एक बड़ी इलायची और थोड़ी सी दालचीनी के टुकड़े ऐड कर दी हूँ। और जो वो चटकार आने लगे तो एक बड़ी सी प्याज छोटे छोटे टुकड़े में कट कर रखी थी, वो भी इसके अंदर ऐड कर दूँगी। उसको दो मिनट भून लेंगे तो इसके बाद दो हरी मिर्च और थोड़ी सी अदरक लहसुन कूट के रखी थी, वो भी इसके अंदर ऐड करके भून लेंगे दो मिनट तक। उसके बाद एक बड़ी सी टमाटर कट करके रखी थी, वो भी इसके अंदर डाल के हम अच्छी तरह से भून लेंगे। और अभी इसी के अंदर ही सारे जो मसाले भर के रखे थे और सारे मसाले पाउडर के साथ ही इसके अंदर ऐड कर देना है और उसको पाँच मिनट तक भून लेना है, ऊपर नीचे करके थोड़े थोड़े देर एक एक मिनट ठहर के भून लेना है। अभी अभी मसाले और रिंगन अच्छी तरह से भून चुके हैं और इसी के टाइम पर मैंने दो आलू को छोटे छोटे टुकड़े करके कट करके रखी थी, इसके अंदर ऐड कर दी हूँ। और एक चम्मच मिर्ची पाउडर, एक चम्मच नमक और हल्दी पाउडर इतना ऐड कर दी हूँ। और आप चाहो तो आलू को भी स्किप कर सकते हो। इसके अंदर इतना ऐड करके उसको भी दो मिनट तक फिर अच्छी तरह से भून लेना है। और इसके बाद मैंने पानी को भी गर्म करके रखी हूँ। एक गिलास पानी मैंने गर्म कर ली हूँ, देख लेते हैं थोड़ा डाल के जितना सब्जी है उतना बराबरी का ही पानी ऐड कर देना है। तो अभी थोड़ी कम लग रही है तो मैंने पूरा ऐड कर दिया एक गिलास पानी। तो इसके अंदर अभी बराबरी का माप का जितना सब्जी उतना तक ही पानी लगना, उतना लेवल तक ही पानी रख के अभी हम कुकर में सीटी लगा देंगे, ढक्कन डाल देंगे। तो डाल के सीटी मैंने चार सीटी लगा दी हूँ। और जैसे ही सीटी चार हो जाएगी तो उसको हम गैस को बंद कर लेना है। और जब गैस चला जाएगा, सीटी चला जाएगा, उसके हम ढक्कन निकाल दें। देखो कितना यमी और टेस्टी लग रहा है, देखने के लिए भी बहुत ही यमी लग रहा है, खाने में भी बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुए। आप चावल के संग भी खा सकते हो और रोटी के संग भी खा सकते हो, और वो भी इंस्टेंट बन के तैयार होती है, ना ही तलना ना ही भुनना, बन के रेडी होगी मेरी मसाला भरवा बैंगन। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना और चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और अभी हम चलते हैं खाने के लिए और मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.